हेलो एवरीवन, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग पेपर सेवन के Official Syllabus को डिस्कस करेंगे। आप सभी स्टूडेंट्स इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। एक चीज़ और बता दूं, मिथिला यूनिवर्सिटी के एग्जामिनेशन में कभी भी क्वेश्चन सिलेबस से बाहर नहीं पूछा जाता, इसीलिए आप सभी स्टूडेंट्स अपने सिलेबस को ही बढ़िया से प्रिपेयर कीजिएगा। सिलेबस जितना बेहतर तैयार रहेगा एग्जामिनेशन में आप उतने ही बेहतर परफॉर्मेंस करके आओगे, क्योंकि मैं आपको पहले ही बताया कभी भी सिलेबस से बाहर सवाल नहीं पूछा जाता। अगर सिलेबस में दस चैप्टर मेंशन है तो एग्ज़ाम में दस चैप्टर से ही सवाल आएंगे, ग्यारहवां चैप्टर से आने की कोई संभावना है ही नहीं। इसलिए सिलेबस को आप लोग टारगेट कीजिएगा। सिलेबस जितना बेहतर से प्रिपेयर होगा आप उतने ही बेहतर तरीके से एग्जामिनेशन में, अ, परफॉर्मेंस करके आओगे। तो चलिए सिलेबस मैं आपको बताता हूँ। पेपर सेवन का सिलेबस चार सेक्शन में बटा हुआ है। पहला आपका है पोएम का सेक्शन, दूसरा है एसे का सेक्शन, तीसरा है शॉर्ट स्टोरी का सेक्शन और लास्ट यानी चौथा है नॉवेल का सेक्शन। यही चार सेक्शन आपको कवर करने होंगे और इन्हीं चारों सेक्शन से एक एक करके लॉन्ग क्वेश्चन और एक एक करके एक्सप्लेनेशन के सवाल आएंगे। तो चार सेक्शन तो चार लॉन्ग क्वेश्चन और चार एक्सप्लेनेशन का क्वेश्चन। लॉन्ग क्वेश्चन जो होगा वो एक क्वेश्चन सत्रह मार्क्स का और एक्सप्लेनेशन का जो क्वेश्चन होगा वो एक क्वेश्चन आठ मार्क्स का। तो चार एक्सप्लेनेशन का क्वेश्चन बत्तीस मार्क्स का हो जाएगा और चार लॉन्ग क्वेश्चन अड़सठ मार्क्स का हो जाएगा। दोनों को ऐड कर दोगे तो हंड्रेड मार्क्स हो जाएगा और पेपर सेवन का जो एग्ज़ाम होगा वो हंड्रेड मार्क्स का ही होगा और आपको सॉल्व करने के लिए तीन घंटे का समय मिलेगा। टोटल पाँच सवाल आएंगे, चार लॉन्ग क्वेश्चन होंगे और एक एक्सप्लेनेशन का क्वेश्चन होगा जिसमें ए बी सी डी इस प्रकार से चार अलग-अलग सेक्शन से एक एक करके एक्सप्लेनेशन के क्वेश्चन होंगे। तो चलिए सिलेबस को हम, अ, डिटेल में डिस्कस करते हैं। अ, आज के बाद जो मैं कल एक और वीडियो शेयर करूंगा आपके बीच, अ, उसमें मैं पेपर सेवन का ऑफिशियल पैटर्न डिस्कस करूंगा। यहाँ पे केवल और केवल मैं सिलेबस आपके बीच, अ, डिस्कस कर रहा हूँ। आपको बताया ही कि सिलेबस चार सेक्शन में बटा हुआ है, जिसमें से पहला सेक्शन है पोएम का। तो पोएम के बारे में मैं आपको डिटेल बता देता हूँ। पेपर सेवन में जो आपका पहला सेक्शन है ये है पोएम का, और पोएम में आपको ढेरों पोएम पढ़ने होंगे। टोटल ग्यारह राइटर आपके सिलेबस में हैं और उन राइटर का अलग-अलग पोएम आपको पढ़ना है। तो चलिए हर एक राइटर का जो पोएम आपके सिलेबस में मेंशन है वो मैं आपको बता देता हूँ।
पहला आपका राइटर यहाँ पे आएगा एच एल बी डिरोजियो और इनका दो पोएम आपको पढ़ना होगा, एक है पोइट्री और दूसरा है सोनेट टू the moon. अगला आपका राइटर है तोरू दत्त और इनका दो पोएम आपको पढ़ना होगा, एक the lotus और दूसरा अवर कजरीना ट्री। तीसरा राइटर आपको पढ़ना होगा आर एन टैगोर यानी रविंद्रनाथ टैगोर और इनका दो पोएम पढ़ना होगा, एक सेपरेशन और दूसरा साइलेंट स्टेप्स। अगला जो आपका राइटर है यह है श्री अरविंदो, अरविंद घोष इन्हीं को कहा जाता है और इनका दो पोएम पढ़ना होगा, एक ट्रांसफॉर्मेशन और दूसरा the tiger and the deer. अगला आपका राइटर है सरोजिनी नायडू और इनका दो पोएम आपको पढ़ना होगा, एक विलेज सॉन्ग और दूसरा द प्रदानाशिन। अगला आपका राइटर है निजी मिजिकिल और इनका दो पोएम पढ़ना होगा, एक है नाइट ऑफ स्कॉर्पियन और दूसरा है आइसलैंड। अगला आपका राइटर है कमला दास और कमला दास का एकमात्र पोएम पढ़ना होगा, पोएम का नाम है एन इंट्रोडक्शन। अगला आपका पोएम है पी पाल और इसका एकमात्र पोएम पढ़ना होगा, पोएम का नाम है अलीफ। अगला आपका राइटर है ए के रामानुजम और इनका भी एकमात्र पोएम पढ़ना होगा, पोएम का नाम है ओबिचुरी। अगला आपका राइटर है शिव के कुमार और इसका दो पोएम पढ़ना होगा, एक इंडियन विमेन और दूसरा इंसोमनिया। अगला और लास्ट जो आपका राइटर है ये है जयंत महापात्र और इनका दो पोएम पढ़ना होगा, एक है डाउन एट पुरी और दूसरा आपका है स्नो इन लोअर सिटी। तो ये सारा आपको पोएम कवर करना होगा पोएम सेक्शन में। यहाँ पे जितने भी पोएम आप देखे हो, अ, ये पोएम सेक्शन में मेंशन है और यहाँ से दो प्रकार का सवाल आएगा। इन सभी पोएम में से कोई भी पोएम से एक एक्सप्लेनेशन का सवाल आएगा जो कि 8 मार्क्स का होगा और इन्हीं पोएम में से कोई भी 4-5 पोएम दे देगा और आपको कहेगा कि इस 4-5 में से किन्हीं एक के ऊपर, अ, क्रिटिकल समरी लिखिए और वो आपका हो जाएगा 17 मार्क्स का। तो यहाँ से दो प्रकार का सवाल बनेगा और ये आपका पहला सेक्शन हुआ पोएम का। अब हम अगले सेक्शन में आते हैं। अगला सेक्शन है एस्से का। एस्से टोटल आपको 6 कवर करने होंगे। यहाँ पे, अ, इससे यहाँ पे आपको टोटल 7 कवर करने होंगे और इससे भी आपको अलग-अलग राइटर का पढ़ना होगा। जैसे कि पहला आपका राइटर है स्वामी विवेकानंद और इनका आपको पढ़ना होगा the sacred of work, ये एस्से है। दूसरा जो आपका यहाँ पे राइटर है ये है महात्मा गांधी और इनका इससे पढ़ना होगा इंडियन सिविलाइजेशन एंड कल्चर। अगला आपका राइटर है सी राजगोपालाचारी और इसका जो एस्से है ये है एजुकेशन फॉर न्यू इंडिया। अगला आपका राइटर है एस राधाकृष्णन और इसका जो एस्से है, एस्से है साइंस ह्यूमैनिटीज एंड रिलीजन। अगला आपका राइटर है जवाहरलाल नेहरू और इनका जो एस्से है ये है what is culture. अगला आपका राइटर है नीरद सी चौधरी और इनका जो एस्से है ये है the eternal silence of these infinite crowds. Last जो आपका राइटर है ये मीनू मसानी और इसका जो एस्से है ये है no man is an island. तो एस्से सेक्शन में ये सात एस्से आपको पढ़ना होगा, सात अलग अलग राइटर का सात अलग अलग एस्से है। ये जितने भी देखे हो ये आपका एस्से का नाम हो गया और इनके जो राइटर है ये इस साइड का हो गया। तो ये आपका दूसरा सेक्शन था एस्से। अब हम तीसरे सेक्शन में आते हैं। तीसरे सेक्शन में आपको कवर करना होगा शॉर्ट स्टोरी, और शॉर्ट स्टोरी आपको टोटल आठ कवर करना होगा। ये जितने देख रहे हो ये शॉर्ट स्टोरी है और इधर जितने देख रहे हो ये इनके राइटर है। जैसे कि आर एन टैगोर यानी रविंद्रनाथ टैगोर जी का जो शॉर्ट स्टोरी है ये है the Babus of Nayanjore. R K Narayan का शॉर्ट स्टोरी जो है ये है एन एस्ट्रोलॉजर्स डे। राजा राव का जो आपका शॉर्ट स्टोरी है ये कंपेनियंस। इसी प्रकार से मुल्कराज आनंद का द ब्रदर्स, खुशवंत सिंह का कर्मा, इसी प्रकार से भवानी भट्टाचार्य का ग्लोरी ऑफ ट्विलाइट, के ए अब्बास का स्पैरोस और अरुण जोशी का द होम कमिंग. ये सारा आपको कवर करना होगा स्टोरी सेक्शन में, शॉर्ट स्टोरी सेक्शन में। तो ये आपका तीसरा सेक्शन था। लास्ट जो सेक्शन है ये है नॉवेल का, और नॉवेल एकमात्र आपको पढ़ना होगा। नॉवेल का नाम है द गाइड और इसके राइटर है आर के नारायण। और सभी का एक ही पैटर्न है। यहाँ पे मैं आपको चार सेक्शन बताया हूँ, पोयम का, शॉर्ट स्टोरी का, एस्से का और नॉवेल का। इन चारों से एक एक करके लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे और इन्हीं चारों से एक एक करके एक्सप्लेनेशन के भी सवाल आएंगे। एक्सप्लेनेशन के जो सवाल होंगे वो आठ आठ मार्क्स करके होंगे और लॉन्ग क्वेश्चन जो होंगे वो सत्रह सत्रह मार्क्स करके होंगे। तो 68 मार्क्स का आपका लॉन्ग क्वेश्चन और 32 मार्क्स का आपका एक्सप्लेनेशन का क्वेश्चन, दोनों को ऐड करोगे 100 मार्क्स हो जाएगा और 100 मार्क्स का ही आपका पेपर सेवन का एग्जाम होगा। लास्ट में बता दूं, अभी फिलहाल हम लोग सेशन 21 से 24 पार्ट थर्ड के लिए ऑनलाइन बैच चला रहे हैं। आप में से जो स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हो हमारे साथ जुड़िए, घर बैठे आप लोग बढ़िया से तैयारी कर सकते हो। पार्ट थर्ड में चार ऑनर्स का पेपर और एक जीईएस का पेपर, ये पांच पेपर आपको पढ़ना होगा। इन्हीं पांच पेपर का एग्जाम होगा। ये पांचों पेपर बढ़िया से मैं कवर करा दूंगा, कहीं से कोई इश्यू नहीं होगी। मंडे टू फ्राइडे आपको रिकॉर्डेड वीडियो अवेलेबल कराऊंगा। कोई डाउट होगा तो आप कॉल करके हमें डाउट भी शेयर करेंगे और हर एक नोट्स मैं आपको पीडीएफ फॉर्मेट में शेयर करूंगा, चाहे वो क्लास नोट्स हो, गेस क्वेश्चन का नोट्स हो एज आंसर फॉर्मेट में, क्वेश्चन बैंक का हो, सिलेबस का हो, पोएम टेक्स्ट का हो, फोनेटिक ट्रांसक्रिप्शन का हो, एक्सप्लेनेशन का हो, हर एक चीज़ शेयर कर दूंगा।
Part third English honours के लिए आपको बाहर से एक रुपये का भी कंटेंट नहीं लेना होगा, क्योंकि जो मैं आपको दूंगा वो अपने आप में सफिशिएंट होंगे। तो जो स्टूडेंट्स इंटरेस्टेड हो हमारे साथ जुड़िए, मैं आपको बढ़िया से प्रिपरेशन करा दूंगा। ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, इस पे आप मुझे कांटेक्ट कीजिएगा seven zero four eight nine two eight seven four six. इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज कीजिएगा, अपना सेशन इक्कीस से चौबीस और यूनिवर्सिटी का नाम LNMU जरूर मेंशन कर दीजिएगा। कॉल करना हो तो पाँच से सात के बीच कॉल कीजिएगा। Thank you so much everyone.